Welcome to sociology classes. मैं हूं आपका दोस्त Shibu. आज हम बहुत ही एक बेसिक कॉन्सेप्ट के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। आज हम Sociology के बारे में ही पढ़ने वाले हैं। Sociology एक ऐसा डिसिप्लिन है जहां पर हम सोसाइटी के बारे में पढ़ते हैं। इसको अगर हम सिंपली बताने की कोशिश करें तो Sociology को हम साइंस ऑफ सोसाइटी भी कह सकते हैं। यानी कि हमारा जो सोसाइटी है इसको जब हम साइंटिफिक मेथड के द्वारा, साइंटिफिक नॉलेज के द्वारा जब हम पढ़ने की कोशिश करते हैं तब इसको कहा जाता है Sociology. Sociology एक ऐसा डिसिप्लिन है जो आपको समाज के तौर तरीके समझाता है। यहाँ पर अलग अलग फैमिली, किनशिप, मैरिज, फिर रिलीजियन, एजुकेशन सिस्टम, ये सारे चीज़ों के बारे में आपको नॉलेज देता है। इस वजह से Sociology एक बहुत ही इम्पोर्टेंट डिसिप्लिन है जो आपको पढ़नी चाहिए, जो आपको समाज के बारे में बताएगा। यहाँ पर आज के क्लास में Sociology का बेसिक एक क्लास हम देखने वाले हैं। यहाँ पर पहले हम देखेंगे कि Sociology क्या है, इसको हम किस तरीके से डिफाइन कर सकते हैं। यहाँ पर अलग-अलग जो इम्पोर्टेंट स्कॉलर्स है वो किस तरीके से Sociology को डिफाइन कर रहे हैं, इनके बारे में जानेंगे। फिर देखेंगे नेचर ऑफ Sociology, यानी कि Sociology का नेचर क्या है, इसके अलग-अलग कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में हम जानने वाले हैं। फिर देखेंगे Scope of Sociology, यानी कि Sociology में हम कौन सी चीज़ों को स्टडी करते हैं। इसके रिगार्डिंग हमारे दो तरीके का स्कूल ऑफ थॉट है, एक है Formalistic School और दूसरा है Synthetic School. इसके बारे में भी हम चर्चा करने वाले हैं। तो आज के क्लास में ये सारे जो टॉपिक है इसको हम डिस्कस करने वाले हैं। अगर आप मेरे क्लासेस में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पे आपको Sociology रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस मिलेंगे। यहाँ पर बहुत सारे प्लेलिस्ट है जो आपको मदद करेगा आपके इंटरेस्ट के हिसाब से चीज़ों को ढूंढने में। तो चलिए आज का ये जो क्लास है ये हम शुरू करते हैं। हम पहले देखते हैं ये Sociology, ये Sociology बेसिकली है क्या। हम अगर Sociology टर्म की बात करें, इस टर्म को पहली बार कॉइन किया था ऑगस्ट कॉम्ट ने। ऑगस्ट कॉम्ट को हम फादर ऑफ Sociology भी कहते हैं। पहली बार साइंटिफिक तरीके से सोसाइटी को स्टडी करना स्टार्ट किया था ऑगस्ट कॉम्ट ने। उन्होंने पॉजिटिविज्म का जो मेथड है उसको डेवलप करते हुए सोसाइटी को साइंटिफिक तरीके से एक एस्टेब्लिश करने की कोशिश की थी। यहाँ पर साइंटिफिक कुछ लॉज उन्होंने तैयार करने की कोशिश की थी। ये सारे चीज़ों के वजह से हमारा जो आज का Sociology डिसिप्लिन है ये एस्टेब्लिश हो पाया है। इसके वजह से ऑगस्ट कॉम्ट को फादर ऑफ Sociology भी कहा जाता है और ये जो टर्म है इसको भी ऑगस्ट कॉम्ट ने ही पहली बार कॉइन किया था।
ये Sociology जो वर्ड है ये बेसिकली दो वर्ड से मिलकर बनता है, एक है सोसियस और दूसरा है लोगोस। सोसियस का मीनिंग है कॉम्पेनियन और लोगोस का मीनिंग है स्टडी। अब अगर हम इन सारे चीज़ों को मिला दें तो Sociology बेसिकली होता क्या है? Sociology एक ऐसा स्टडी का मेथड है जिसके द्वारा हम लोगों के बिहेवियर को स्टडी करते हैं। लोग जब ग्रुप में रहते हैं, इनके बिहेवियर, लोगों का इंटरेक्शन का जो पैटर्न है, इसको हम समझते हैं। लोगों के बीच में जो सोशल रिलेशनशिप है इसको हम पढ़ते हैं। यहाँ पर हम ह्यूमन एक्टिविटी, ग्रुप का जो एक्टिविटी होता है, ये सारे चीज़ों को हम समझते हैं। यानी कि Sociology में हम सोसाइटी को स्टडी करते हैं, सोसाइटी में जो भी लोग रहते हैं इनके तौर तरीके, रिलेशनशिप, इनका इंटरेक्शन पैटर्न, सारे चीज़ों को हम स्टडी करते हैं। यहाँ पर अगर हम Definition की बात करें तो ऐसा कोई सिंगल Definition नहीं है जिसके द्वारा हम Sociology को डिफाइन कर सकते हैं। अलग-अलग स्कॉलर्स है, अलग-अलग सोशियोलॉजिस्ट्स हैं जिन्होंने Sociology को अलग-अलग तरीके से डिफाइन किया है, लेकिन हम एक सिंगल Definition नहीं दे सकते हैं। ये जो Sociology डिसिप्लिन है ये बहुत ही एक नया एक डिसिप्लिन है और ये जो डिसिप्लिन है ये नाइनटीन्थ सेंचुरी में इसका इमरजेंस हम देखते हैं। अब Sociology का जो इमरजेंस है, यानी कि हमारा Sociology किस तरीके से शुरू हुआ था, इसका रिगार्डिंग मैंने एक क्लास पहले भी ले चुका हूँ, ये डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा, लेकिन यहाँ पर भी मैं थोड़ा बता देता हूँ। हमारा जो Sociology डिसिप्लिन है यहाँ पर ये है हमारा साइंस ऑफ सोसाइटी। हमारा सोसाइटी को पढ़ने का स्टार्टिंग कहाँ से हुआ था? हम अगर हमारे प्रीवियस टाइम की बात करें, जब हमारा इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन और फ्रेंच रेवोल्यूशन हुआ था, वहाँ पर वो सारे चीज़ों के वजह से उस एरिया में सिटीज़ डेवलप हो रही थी, इंडस्ट्रीज़ डेवलप हो रही थी। इस वजह से सिटीज़ में बड़े-बड़े शहर बन रहे थे, वहाँ पर लोग जाकर एक साथ पहली बार इकट्ठा रहने लगे। इस वजह से सोसाइटी में बहुत सारे प्रॉब्लम्स होने लगे। तब लोगों ने सोचा कि हमें ये सारे चीज़ों के बारे में पढ़ना चाहिए। तब धीरे-धीरे जाकर हमारा जो Sociology डिसिप्लिन है ये डेवलप होने लगा, यानी कि हमारे सोसाइटी को हम साइंटिफिक तरीके से स्टडी करना उस टाइम पीरियड पर ही शुरू करते हैं। और उस टाइम पीरियड पर ही हम ऑगस्ट कॉम्ट को देखते हैं जो हमारी इस Sociology डिसिप्लिन का स्टार्टिंग करते हैं।
अब Sociology को Definition, अगर Sociology की अगर Definition की बात करें तो अलग-अलग थिंकर्स ने अलग-अलग तरीके से डिफाइन करने की कोशिश की है, लेकिन इनमें से जो इम्पोर्टेंट है यहाँ पर मैंने दी है। ऑगस्ट कॉम्ट, जिनको हम फादर ऑफ Sociology भी कहते हैं, उन्होंने Sociology को एक साइंटिफिक तरीके से डेवलप करने की बात की थी। उनका जो मेथोडोलॉजी था वो है पॉजिटिविज्म। उन्होंने पहली बार नेचुरल साइंसेस के जो तौर तरीके हैं उसको यूज़ करते हुए हमारे सोसाइटी को पढ़ने की बात की थी। यानी कि जिस तरीके से हम नेचुरल साइंसेस में कुछ लॉज तैयार करते हैं जो यूनिवर्सल होते हैं, जो हर जगह पर एप्लीकेबल होते हैं, उसी तरीके से हम हमारे Sociology में भी कुछ लॉज तैयार करेंगे जो हमारे सोसाइटी में हर जगह पर लागू होगा। इस तरीके का चीज़ों के बारे में ऑगस्ट कॉम्ट ने स्टडी किया था। उन्होंने कहा था कि हम इन्वेस्टिगेशन के द्वारा, साइंटिफिक मेथड यूज़ करके इन्वेस्टिगेशन के द्वारा हम कुछ लॉज डिस्कवर करेंगे जो हमारी सोसाइटी को समझने में हमें मदद करेगा। फिर इमाइल डुरखेम ने Sociology के बारे में कहा था कि ये एक साइंस ऑफ सोशल इंस्टीट्यूशंस है, यानी कि हमारे समाज में जो भी सोशल इंस्टीट्यूशन है इसको साइंटिफिक तरीके से पढ़ने को ही हम Sociology कहते हैं। अब जो आप लोग, जो भी लोग पहली बार Sociology को पढ़ रहे हैं वो लोग पूछोगे कि सोशल इंस्टीट्यूशन होते क्या है। जब हम इंस्टीट्यूशंस की बात करते हैं, इंस्टीट्यूशंस यानी कि कोई भी प्रतिष्ठान जहां पर जाकर हम कुछ नॉलेज गेन करते हैं, जैसे हमारा स्कूल, कॉलेज, ये सारे इंस्टीट्यूशंस हैं जहां पर जाकर हम कोई नॉलेज गेन करते हैं। इसी तरीके से हमारा जो सोशल इंस्टीट्यूशन है ये होते हैं हमारे समाज में चलने का जो तौर तरीके हैं उसको ये हमें सिखाते हैं। यहाँ पर हमारे सोसाइटी में बहुत सारे अलग-अलग सोशल इंस्टीट्यूशन हैं जो हमें रूल्स, रेगुलेशंस, नॉर्म्स और वैल्यूज़ सिखाते हैं कि सोसाइटी में हम किस तरीके से रहेंगे, उसको कहा जाता है सोशल इंस्टीट्यूशन। जैसे हम सोसाइटी में family, marriage, kinship, education, polity, ये सारी चीज़ें देखते हैं जो हमें सोसाइटी में रहने के लिए और सोसाइटी में लोगों के साथ इकट्ठा रहने में मदद करते हैं। इसी को इमाइल डुरखेम ने कहा था कि Sociology एक ऐसा साइंस है जो हमारे सोशल इंस्टीट्यूशन को पढ़ता है। फिर ओगबॉर्न और निमकॉफ ने कहा था कि sociology is the scientific study of social life, यानी कि लोगों का जो सोशल लाइफ है इसको जब हम साइंटिफिकली स्टडी करते हैं तब इसको कहा जाता है Sociology. फिर आते हैं एक और इम्पोर्टेंट थिंकर जो है एंथनी गिडेंस।
एंथनी गिडेंस कहते हैं कि हमारा जो Sociology है ये बेसिकली सोशल इंस्टीट्यूशन का ही स्टडी है, लेकिन यहाँ पर हमारे इंडस्ट्रियल ट्रांसफॉर्मेशन के वजह से, यानी कि इंडस्ट्रियलाइजेशन के वजह से हमारे सोसाइटी में जो इंडस्ट्रियल ट्रांसफॉर्मेशन आया है, इसको स्टडी करने को उन्होंने कहा था Sociology. यानी कि जो लास्ट टू और थ्री डिकेड्स है जहाँ पर हम इंडस्ट्रियल ट्रांसफॉर्मेशंस देखते हैं, उसको स्टडी करने के बारे में जो बात है वो कहते हैं एंथनी गिडेंस। उन्होंने Sociology को इसी तरीके से डिफाइन किया था। फिर हम देखते हैं मैक्स वेबर। मैक्स वेबर का की टर्म है इंटरप्रिटेटिव, यानी कि उन्होंने सोसाइटी को इंटरप्रिट करने की बात की थी कि हम सोसाइटी को समझेंगे, इंटरप्रिट करेंगे, यहाँ पर जो भी सोशल एक्शंस है इनको हम समझेंगे। जब हम सोशल एक्शंस को इंटरप्रिट करेंगे तब इस साइंस को हम कहेंगे Sociology. यानी कि आप लोग देख सकते हो यहाँ पर जो भी थिंकर्स है, अलग-अलग थिंकर्स ने Sociology का अलग-अलग तरीके का Definition दिया है। इस वजह से हम एक कंक्लूजन पे कभी भी पहुंच नहीं सकते हैं। हर थिंकर को उनके हिसाब से ही हमें समझना होता है। इसके अलावा भी बहुत सारे और भी स्कॉलर्स और थिंकर्स हैं जिन्होंने Sociology को डिफाइन किया था, लेकिन यहाँ पर जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। अब देखते हैं नेचर ऑफ Sociology, यानी कि Sociology का नेचर क्या है, इसके अलग-अलग कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है। Sociology is a social science and not a physical science. हम जब Sociology की बात करते हैं, ये एक सोशल साइंस है, यानी कि ये एक समाज की स्टडी है। यहाँ पर ये एक फिजिकल साइंस नहीं है, क्योंकि जब हम फिजिकल साइंसेस की बात करते हैं जैसे फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, यहाँ पर हम क्या करते हैं, हम फिजिकल ऑब्जेक्ट्स को स्टडी करते हैं जो हमसे बात नहीं करते हैं। लेकिन जब हम Sociology की स्टडी करते हैं तो ये एक सोशल साइंस है, यह सोसाइटी को स्टडी करते हैं। यहाँ पर जो लोग हैं उनका बिहेवियर को स्टडी किया जाता है, सोसाइटी का एक्टिविटीज़, उनके सोशल लाइफ, ये सारे चीज़ों को स्टडी करता है। इस वजह से Sociology एक सोशल साइंस है। फिर है sociology is a categorical and not a normative discipline, यानी कि Sociology एक कैटेगोरिकल डिसिप्लिन है। ये कभी भी किसी चीज़ को वैल्यू जजमेंट नहीं करता है, यानी कि ये एथिकली न्यूट्रल रहता है, यानी कि इसका कोई एथिक्स नहीं होता है। ये पॉजिटिव भी नहीं होता है, नेगेटिव भी नहीं होता है। ये कभी भी अच्छे बुरे के बारे में बात नहीं करता है, कौन सही कौन गलत, कौन मॉरल कौन इमोरल, इस तरीके का बात नहीं करते हैं Sociology में। Sociology में उस टाइम पीरियड में क्या घटनाएं घट रही है सोसाइटी में, हम सिर्फ उस चीज़ को स्टडी करते हैं, यानी कि हम सिर्फ उस टाइम पीरियड पे उस कैटेगरी को ही स्टडी करते हैं। यहाँ पर हम कभी भी एक चीज़ से दूसरे चीज़ को तुलना नहीं करते हैं। यहाँ पर हम हमेशा किसी भी एक स्पेसिफिक टाइम पीरियड पे एक स्पेसिफिक कल्चर को स्टडी करते हैं, एक स्पेसिफिक सोसाइटी को स्टडी करते हैं। यहाँ पर हम कभी भी जजमेंट पास नहीं करते हैं कि कौन सा कल्चर सही है, कौन सा कल्चर गलत है, इसको हम कभी भी नहीं कहते। इस वजह से ये एक कैटेगोरिकल डिसिप्लिन है। फिर ये जो Sociology है ये प्योर साइंस है, it is not an applied science. अब ये जो टर्म है ये आप लोगों को बहुत केयरफुली समझना होगा। Sociology एक प्योर साइंस है। प्योर साइंस का मतलब क्या है? प्योर साइंस हमें सोसाइटी को पढ़ने में मदद करता है, यानी कि यहाँ पर सोसाइटी में जो भी चीज़ें हो रही है हम उसी चीज़ को एज it is study करते हैं। यहाँ पर हम इंफॉर्मेशन सिर्फ गैदर करते हैं। और ये जो Sociology है ये बेसिकली एक अप्लाइड साइंस नहीं है। अप्लाइड साइंस में हम क्या करते हैं, हम उस नॉलेज को गैदर करते हैं, गैदर करके हम बाकी जगहों पर इसको अप्लाई करते हैं। लेकिन Sociology एक अप्लाइड साइंस नहीं है, ये सिर्फ एक प्योर साइंस है। Sociology में हम नॉलेज गैदर करते हैं, हम सोसाइटी को स्टडी करते हैं, सिटी लाइफ को स्टडी करते हैं, सिर्फ उन चीज़ों को, नॉलेज को इकट्ठा करते हैं। ये हमारे यूज़ में आ भी सकता है या फिर नहीं भी आ सकता है। हमारा Sociology का काम होता है इन सारे इंफॉर्मेशन को इकट्ठा करना, यानी कि Sociology एक प्योर साइंस यानी कि बेसिक साइंस है, ये अप्लाइड साइंस नहीं है। लेकिन आजकल हम Sociology में बहुत बदलाव देख रहे हैं। Sociology में आजकल बहुत सारे अप्लाइड साइंसेस भी इंक्लूड हो रहे हैं, यानी कि हम बहुत सारे ऐसे भी स्टडीज़ हैं जो हम सोसाइटी को बदलने के लिए करते हैं। फिर देखते हैं हम, sociology is relatively abstract and not concrete science. अब रिलेटिवली एब्स्ट्रैक्ट और कॉन्क्रीट साइंस ये दोनों क्या है? कॉन्क्रीट साइंस एक ऐसा साइंस है जो हमारे रिजिड होता है, यानी कि जिसको हम बदल नहीं सकते हैं। लेकिन Sociology तो ऐसा नहीं है, ये एक एब्स्ट्रैक्ट साइंस है, यानी कि जिसको हम बदल सकते हैं। हमारे सोसाइटी में जो भी घटनाएं हैं वो टाइम टू टाइम बदलती रहती है। जो लोग हैं, लोगों का सोच भी बदलता रहता है, उनका लाइफ स्टाइल पैटर्न भी बदलता रहता है। इस वजह से Sociology एक एब्स्ट्रैक्ट साइंस है, ये कोई कॉन्क्रीट साइंस नहीं है, क्योंकि ये ह्यूमन इवेंट्स को स्टडी करता है और ह्यूमन इवेंट्स जो है वो बदलते रहते हैं। Sociology is not based on particular subjects और individuals but is a general science. यानी कि Sociology किसी भी एक इंडिविजुअल के ऊपर डिपेंडेंट नहीं रहता है, ये एक जनरल साइंस है। अब इसका मतलब क्या है?
हम जब Sociology को स्टडी करते हैं, यहाँ पर हम जनरल लॉ तैयार करने की कोशिश करते हैं, लेकिन यहाँ पर जो लोग हैं, लोगों का इंटरेक्शन पैटर्न है वो सेम टू सेम नहीं रहता है। लेकिन फिर भी हम एक जनरल लॉ क्रिएट करने की कोशिश करते हैं। किसी भी एक सोसाइटी को स्टडी करते हैं और बाकी सोसाइटी में इसको जनरलाइज करने की कोशिश करते हैं, उस सोसाइटी में भी उस चीज़ को हम ढूंढने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर हम सिर्फ कोई एक पार्टिकुलर इंडिविजुअल को स्टडी नहीं करते हैं या फिर किसी भी एक पार्टिकुलर सब्जेक्ट को स्टडी नहीं करते हैं। यहाँ पर हम इन जनरल एक टोटल ग्रुप को स्टडी करते हैं। यानी कि ये जो Sociology है ये एक जनरल साइंस है जो हम बेसिकली जनरल लॉस तैयार करने के लिए, जनरल प्रिंसिपल्स तैयार करने के लिए यूज़ करते हैं कि हमारा सोसाइटी में क्या-क्या तौर तरीके हैं, इसके रिगार्डिंग हम कुछ लॉ क्रिएट करते हैं, यानी कि हम साइंटिफिक मेथड यूज़ करते हैं। Sociology is a rational and empirical science. Sociology जो है ये एक रैशनल है। रैशनल यानी कि ये एक लॉजिकल इन्फरेंस है। हम लॉजिक यूज़ करके हम Sociology को स्टडी करते हैं। हर वक्त हम Sociology में एक्सपेरिमेंट नहीं कर सकते हैं, इस वजह से हम हमारे लॉजिकल इन्फरेंस को यूज़ करते हैं, लॉजिक यूज़ करके चीज़ों को समझने की कोशिश करते हैं। और साथ ही साथ ये एक एम्पिरिकल है, यहाँ पर हम ऑब्जर्वेशन करते हैं। यहाँ पर लोग अपने एक्सपीरियंसेस के द्वारा डाटा कलेक्ट करते हैं, लोगों को ऑब्जर्व करते हैं। यहाँ पर डायरेक्ट एक्सपेरिमेंट नहीं होता है, यहाँ पर हम लोगों के एक्सपीरियंस को पढ़ते हैं, लोगों के फैक्ट्स उनको ऑब्जर्व करते हैं और साथ ही साथ इसको हम लॉजिकली इन्फरेंस करने की कोशिश करते हैं। इस वजह से हमारा जो Sociology है ये रैशनल है, साथ ही साथ ये एक एम्पिरिकल साइंस भी है। यहाँ पर Sociology के नेचर के बारे में हमने थोड़ी बहुत जानने की कोशिश की है। यहाँ पर आप लोग थोड़ा बहुत क्लियर रहना, यहाँ पर जो भी बोल्ड में दिया गया है लाइंस, इनको आप लोग ज़रूर याद रखना, क्योंकि ये चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है हमें Sociology को जानने के लिए। अब देखते हैं स्कोप ऑफ Sociology. अब पहली तो ये बात है कि स्कोप का meaning क्या होता है। स्कोप यानी कि हमारे सब्जेक्ट मैटर, किसी भी एक डिसिप्लिन में हम कौन सी चीज़ों को स्टडी करते हैं, कौन सा वो एरिया है, उस सब्जेक्ट का क्या बाउंड्री है, ये हमें पहले ढूंढना होता है। ये स्कोप ऑफ Sociology यानी कि हम Sociology में कौन सी चीज़ों को स्टडी करते हैं, कौन से वो एरिया है जिसको हम स्टडी करेंगे। लेकिन यहाँ पर हमारे Sociology में एक दिक्कत आती है।
सोसाइटी जो है टाइम टू टाइम चेंज होती जाती है, यहाँ पर हम बहुत सारे चीज़ें बदलते हुए देखते हैं। इस वजह से हम Sociology में कौन सी चीज़ को स्टडी करेंगे इसके रिगार्डिंग स्पेसिफिक कोई चीज़ नहीं है। हमारा जो Sociology टर्म है इसको डिफाइन करना ही इतना टफ है, तो हम इसका जो स्कोप है इसको भी डिफाइन करना हमारे लिए टफ हो जाता है। ये टाइम टू टाइम जो भी थिंकर्स है या फिर सोशियोलॉजिस्ट है जिन्होंने सोसाइटी को स्टडी करने की कोशिश की है, हम उनके पॉइंट ऑफ व्यू से ही हम उस स्कोप को डिसाइड करते हैं। लेकिन यहाँ पर बहुत सारे ओपिनियन होने के बावजूद भी हम इस स्कोप ऑफ Sociology को दो मेन स्कूल ऑफ थॉट्स में डिवाइड कर सकते हैं, यानी कि दो एक दो ऐसे स्कूल है जिसके द्वारा हम स्कोप ऑफ Sociology को डिवाइड कर सकते हैं। एक है हमारा Formalistic School और दूसरा है Synthetic School. अब ये जो Formalistic School है, ये इनके जो भी थिंकर्स है वो सोचते हैं कि Sociology जो है वो एक यूनिक डिसिप्लिन है, ये एक स्पेशल डिसिप्लिन है। इसका बाकी जो भी डिसिप्लिन है, जो भी सोशल साइंसेस में अलग अलग डिसिप्लिन जैसे पॉलिटिकल साइंस, हिस्ट्री, एंथ्रोपोलॉजी, ये सारी चीज़ों से कोई लेन देन नहीं है। ये एक स्पेशल पार्टिकुलर डिसिप्लिन है। <clears throat> और ऑपोजिट में Synthetic School के जो लोग हैं वो समझते हैं कि हमारा जो sociology डिसिप्लिन है ये सारे डिसिप्लिन्स का सिंथेसिस है, यानी कि जब हम सारे सोशल साइंसेस के डिसिप्लिन को इकट्ठा कर देंगे तब हमारा होगा Sociology. यहाँ पर हम दो तरीके का स्कूल देखेंगे, जहाँ पर Formalistic School है जो सोचेगा कि हमारा Sociology एक सिंगल डिसिप्लिन है, और Synthetic School सोचेगा कि हमारा Sociology बहुत सारे डिसिप्लिन्स का मिक्सचर है। अब इन दोनों स्कूल के बारे में हम थोड़ा बहुत चीज़ें देख लेते हैं। पहले देखते हैं स्पेशलिस्ट स्कूल या फिर जिसको हम Formalistic School भी कहते हैं। अब Formalistic School में हमने अभी भी अभी अभी देखा है कि Formalistic School हमारे Sociology को एक डिस्टिंक्ट डिसिप्लिन की तरह एस्टेब्लिश करने की कोशिश करता है, यानी कि ये एक सेपरेट डिसिप्लिन होगा। ये जो Sociology है एक प्योर और इंडिपेंडेंट साइंस की तरह उभर कर आएगा। इनका कहना है कि Sociology को हम सेपरेट रखेंगे और ये एक प्योर डिसिप्लिन बनेगा। तो ये जो लोग हैं ये कहते हैं कि हमारा जो स्कोप ऑफ Sociology है, यानी कि Sociology में हम कौन सी चीज़ों को स्टडी करने वाले हैं, इनके हिसाब से हम Sociology में सोशल रिलेशनशिप्स को स्टडी करने वाले हैं, यानी कि अलग-अलग तरीके का जो सोशल रिलेशनशिप है हम Sociology में इन चीज़ों को स्टडी करने वाले हैं। और ये जो स्कोप है इनके हिसाब से बहुत ही लिमिटेड है, क्योंकि हमारा जो सोसाइटी है, सोसाइटी में लोग रहते हैं, इनका लाइफ टाइम में जो भी इवेंट्स होते हैं हम हर किसी को पढ़ नहीं सकते। इस वजह से हमें स्पेसिफिकली कुछ चीज़ें हैं जिसको पढ़ना होगा। इस वजह से Sociology का स्कोप जो है ये बहुत ही लिमिटेड है और ये बेसिकली हम सोशल रिलेशनशिप्स को ही स्टडी करते हैं Sociology में। अब ये जो फॉर्मेलिटी, Formalistic School है इसमें बहुत सारे थिंकर्स हैं जिन्होंने कंट्रीब्यूट किया है और जो कहते हैं कि हमारा Sociology एक प्योर और इंडिपेंडेंट डिसिप्लिन है। इनमें से जो पहले इंसान है वो है जॉर्ज सिमल। जॉर्ज सिमल ने ही पहली बार Formalistic School का जो थॉट है इसके बारे में बात की थी। फिर धीरे-धीरे बहुत सारे और भी थिंकर है जिन्होंने इसके बारे में बात की थी। इसमें से इंपॉर्टेंट है एल्फ्रेड, एल्फ्रेड विरकेंट, फिर Leopold von Wiese, Max Weber, Albino Small और फर्डिनांड टोनिस। ये जो लोग हैं ये Formalistic School से बिलोंग करते हैं। फिर हम देखते हैं Synthetic School. Synthetic School में हम देखते हैं जो भी थिंकर्स है वो लोग कहते हैं कि हमारा जो Sociology डिसिप्लिन है वो बहुत सारे डिसिप्लिन का मिक्सचर है, यानी कि हम बहुत सारे डिसिप्लिन को एक साथ सिंथेसिस करके Sociology डिसिप्लिन बना सकते हैं। अलग-अलग सोशल साइंसेस को डिसिप्लिन को इकट्ठा करके Sociology बनाएंगे। इनका मानना है कि हमारा जो Sociology है वो लोगों का सोशल एक्सपीरियंसेस को स्टडी करेगा, यानी कि हमारे सोसाइटी में जो अलग-अलग तरीके का meaning है, हमारा जो सोसाइटी है इसको हम इंटरप्रीट करेंगे, इसको अलग तरीके का meaning देंगे। हर इंडिविजुअल का जो भी सोशल एक्सपीरियंसेस है इसको हम कलेक्ट करेंगे और इसी सोशल एक्सपीरियंसेस को हम स्टडी करने वाले हैं साइंटिफिक Synthetic School में। Synthetic School में सारे डिसिप्लिन्स को इकट्ठा किया जाएगा और इकट्ठा करके लोगों का जो सोशल एक्सपीरियंसेस है, उनका जो जीने का तरीका है, इस चीज़ को हम स्टडी करेंगे और इनको इंटरप्रीट करेंगे। यहाँ पर Synthetic School में भी बहुत सारे थिंकर्स हैं जिन्होंने इसको, इसके बारे में बात की थी। इसमें से जो स्पेशल है वो है Emile Durkheim, L T Hobhouse, Sorokin, Ginzberg, Karl Mannheim और एलेक्स इंकल्स। ये सारे थिंकर्स हैं जो Synthetic School के थॉट सिस्टम से बिलोंग करते हैं। अब यहाँ पर आप लोगों को क्या चीज़ याद रखनी होगी, आप लोगों को ये जो Formalistic School है इसका मेन क्या पर्पस है, इसका याद रखना होगा। साथ ही साथ जो थिंकर्स है फॉर्मलिस्टिक और Synthetic School के, उन थिंकर्स का नाम भी याद रखना होगा, क्योंकि एग्जाम पे के पॉइंट ऑफ व्यू से ये नेम्स बहुत इंपॉर्टेंट है। अब इन्होंने किस तरीके का काम किया है ये अगर हम स्टडी करना स्टार्ट करें तो ये बहुत कॉम्प्लिकेटेड चीज़ बन जाएगी। इस वजह से आप लोग सिंपली ये जो नाम है, इनके जो नाम है ये याद रखना, क्योंकि आगे जाकर जो भी चीज़ें आप लोग स्टडी करोगे ये स्कूल के लोग उसी तरीके का बात करेंगे। फॉर्मलिस्टिक लोग सो, Sociology को एक सिंगल डिसिप्लिन, प्योर डिसिप्लिन की तरह ही डिस्क्राइब करेंगे, उनका थॉट सिस्टम उसी तरीके से बनेगा। और Synthetic School वाले जो लोग हैं वो Sociology को एक सिंथेसिस का तरह देखेंगे, बहुत सारे सोशल साइंसेस जो है उनको इकट्ठा करके ही वो लोग बात करेंगे। इस वजह से उनको समझने के लिए, थिंकर्स को समझने के लिए वो कौन से स्कूल से बिलोंग करते हैं, उनका मेथोडोलॉजी क्या है, ये सारे चीज़ें हमें जानना ज़रूरी है। तो आज का क्लास मैं यहाँ पर ही ख़त्म करता हूँ। अगर क्लास अच्छा लगा है तो कमेंट करके ज़रूर बताना और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना, क्योंकि शेयरिंग इज केयरिंग। जब आप दोस्तों के साथ चीज़ें शेयर करते हो तभी उनको पता चलता है कि आप उनके लिए केयर करते हो। तो मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक अच्छे रहिए, स्वस्थ रहिए और लोगों में प्यार बांटते रहिए। जय हिंद।